Hello and welcome to Success Pride. Today we begin with our new topic, blood relations. अब हम आज इस वीडियो में एक नए टॉपिक की बात करेंगे जो है ब्लड रिलेशंस यानी रक्त संबंध। आयरॉनिकली ब्लड रिलेशंस की जो हेडिंग है वो रेड में लिखी हुई है because blood is red. Okay, blood relations में क्या होता है? ब्लड रिलेशन का मतलब रक्त संबंध, मतलब रिलेशनशिप्स, रिलेशनशिप्स संबंध किन्हीं दो लोगों के बीच में, राइट? कभी भी किन्हीं दो लोगों के बीच में क्या रिलेशन है वो एक इम्प्लिसिट इंफॉर्मेशन हमें दी जाएगी और बताया जाएगा कि दो लोग जिनके बीच में रिलेशनशिप्स, रिलेशनशिप जिन दोनों के बीच में जो संबंध है वो एक्सप्लिसिटली, डायरेक्टली, सीधा सीधा नहीं दिया गया है। उनके बीच में जो संबंध है वो सीधा सीधा नहीं दिया गया, उनके बीच में क्या रिश्ता है ये सीधा नहीं बताया गया है, तो वो हमें बताना होता है। ये है blood relations. Blood relations is all about determining the relationship between two subjects. कोई भी दो सब्जेक्ट हैं, एक्चुअली रिलेशनशिप्स में तो अब चूँकि ये इम्प्लिसिट रिलेशनशिप है तो काफ़ी लोगों के बारे में बात की जाएगी यहाँ पे, तो एक फैमिली के बारे में हमें बता दिया जाएगा या कुछ भी रैंडमली इंफॉर्मेशन जो है वो बिल्कुल रैंडम होगी, बिल्कुल क्लियर नहीं होगी। तो दो लोग जिनके, जो लोग डायरेक्टली रिलेटेड हमें इनिशियली नहीं दिखेंगे कि इन दोनों के बीच में कोई संबंध है, उनके बीच में हमें, हमें संबंध बताना है। ये है ब्लड रिलेशन में। सवाल भी इसी तरह से पूछे जाते हैं। अब उदाहरण के लिए हम बताते हैं, जैसे मान लीजिए Rahul said, Rahul is is a man, Rahul बोल रहा है, Rahul says pointing to a picture, pointing to a photograph, Rahul says the man in the picture is my father's grandson's father. I have brothers and sisters, none. तो राहुल एक पिक्चर की तरफ, एक फोटोग्राफ की तरफ पॉइंट करता है, एक आदमी की फ़ोटो है उसके पास, और वो बोल रहा है कि the man in the picture, जो आदमी है, जो आदमी है फोटोग्राफ में, तो वो जो है वो मेरे पिता का, is my father's grandson's father, यानी कि वो मेरे पिता के पोते, ग्रैंडसन मतलब पोता, वो मेरे पिता के पोते का पिता है। He is my father's grandson's father. Okay, I have brothers and sisters none, मतलब उसकी कोई सिबलिंग्स नहीं है, उसका भाई या बहन कोई नहीं है। तो वो बोल रहा है कि वो पिक्चर किसकी है।
अब ये थोड़ा लंबा चौड़ा हो गया। Pointing to a picture, Rahul says he is my father's grandson's father. I have brothers and sisters none. So who is Rahul actually talking about? Rahul actually किसके बारे में बात कर रहा है? वो फोटो जो है या वो पिक्चर जो है वो किसकी है? इतना लंबा चौड़ा खींचने की ज़रूरत नहीं थी, वो राहुल की खुद की ही फोटो है, क्योंकि राहुल के पापा के पोते का पिता, राहुल के पिता जो राहुल के पिता हैं वो उसके, उसका जो पोता है और उसके भी पिता हैं। तो राहुल हम एक जनरेशन ऊपर चले गए के पिता, फिर दो जनरेशन नीचे आ गए उनका पोता। अब पोता तो किसी का भी हो सकता है, वो राहुल का खुद का भी बेटा हो सकता है, या राहुल के भाई का बेटा हो सकता है, या राहुल के बहन का बेटा हो सकता है। प्रिसाइसली हम हिंदी में नाती कहते हैं, बट नाती और पोता दोनों को हम इंग्लिश में या इस क्वेश्चन ये Blood relation इस टॉपिक में हम बात करेंगे तो दोनों को ग्रैंड चिल्ड्रन ही कहेंगे या ग्रैंडसन या ग्रैंड डॉटर ही कहेंगे। तो नाती और पोता दोनों को हम ग्रैंडसन या नतनी या नत, नाती या धो, नतनी या धोती जो भी कहते हैं या पोती, तो दोनों को हम ग्रैंड डॉटर ही कहेंगे। तो वो एक्चुअली किसी राहुल के भाई या बहन का भी बेटा हो सकता था, वो भी ग्रैंडसन ही होगा, my father's grandson. अब राहुल के पिता के ग्रैंडसन जो हैं वो, आ, वो या तो राहुल का खुद का भी जो बच्चा हो सकता है, बेटा या बेटी, वो भी हो सकता है, या उसके भाई या बहन का भी बेटा हो सकता है, राइट। तो प्रिसाइसली हम नहीं बता सकते थे कि वो एक्चुअली वो पिक्चर किसकी है। एक्चुअली बोला pointing to the picture of a man, मतलब वो बहन नहीं हो सकती, वो भाई ही होगा, मतलब वो आदमी ही होगा। तो या तो वो राहुल खुद हो गया या तो उसका भाई हो सकता है। उसके भाई का जो बेटा है वो भी उसके राहुल के पिता का ग्रैंडसन या पोता ही लगेगा, पोता ही, पोता या पोती ही लगेगा। तो यहाँ लेकिन तो ये हो सकता है, लेकिन आगे एक और लाइन उसमें ऐड कर दी, वो बोला कि I have brothers and sisters none, मेरा कोई भाई बहन तो है ही नहीं। अब चूंकि कोई भाई बहन ही नहीं है तो राहुल के पिता का जो ग्रैंडसन है या जो पोता है वो तो एक्चुअली राहुल का ही बेटा है। तो इतना लंबा चौड़ा, इतनी लंबी चौड़ी भूमिका बांध के राहुल अपनी ही पिक्चर के बारे में बात कर रहा है। राहुल जिस पिक्चर के बारे में बात कर रहा है वो असल में खुद की ही है। तो कहने का मतलब यह है कि Blood relation में जो इन्फॉर्मेशन है वो हमेशा इम्प्लिसिट होगी, इनडायरेक्ट होगी, कभी भी कोई चीज़ सीधा सीधा नहीं दी जाएगी, बहुत कॉम्प्लिकेट करके चीज़ों को ही बताया जाएगा, एक पैसेज दिया जाएगा कहा जाए तो। और फिर दो बहुत डिस्टेंटली रिलेटेड लोगों को या जो इनडायरेक्टली रिलेटेड है उन दोनों के बीच में रिलेशन पूछा जाएगा कि ये दो लोग के बीच में आपस में क्या रिलेशन है, तो वो होता है Blood relation.
अब ये लॉकडाउन में महाभारत बहुत चल रही थी, बहुत लोग देख रहे थे महाभारत। महाभारत में देखा जो कुरु फैमिली है, कुरु क्लैन है, जो भरतवंश जिसको बोलते हैं, उसमें पता नहीं कितने लोग थे। तो कुड यू टेल मी, क्या अगर सबने ही देखी है महाभारत, ऑलमोस्ट हर हिंदुस्तानी ने देखी होगी, विदेशों में भी लोग देखते हैं। रिसेंटली मैंने देखा I am D पे 9.2 रेटेड थी वो सीरीज़ जो बी आर चोपड़ा की महाभारत थी। तो महाभारत सबने देखी है, राइट? तो क्या हम ये बता सकते हैं कि how was Dushala related to Abhimanyu? Dushala Abhimanyu से किस तरह से रिलेटेड है? आप लोग तुरंत नहीं बता पाएंगे। एक्चुअली दुशा, दुशला जो है वो अभिमन्यु की आ, आंटी लगेगी, या कह सकते हैं वो उसकी, हिंदी में बोले तो उसकी बुआ थी। Dushala was actually Dhritarashtra, Dhritarashtra and Gandhari's daughter. Dhritarashtra और गांधारी के एक सौ एक बच्चे थे, जिसमें से सौ कौरव, सौ बेटे थे, और they had just one daughter, उनकी बस एक ही बेटी थी, उसका नाम था दुशला। तो दुशला उनकी बेटी है, और दुशला जो है एक डिस्टेंट आंट लगेगी, क्योंकि जो पांडव थे, अभिमन्यु जो है, Abhimanyu is the son of Arjun, Abhimanyu जो है अर्जुन का बेटा है, अर्जुन का पुत्र है, और अर्जुन पांडु का पुत्र है। तो पांडु जो है वो धृतराष्ट्र से रिलेटेड है, क्योंकि वो उसका वो है, क्योंकि वो आ, वो दोनों भाई थे, धृतराष्ट्र और पांडु भाई थे। तो पांडु और पांडु के बच्चे और धृतराष्ट्र के बच्चे आपस में दे आर कजिन्स। तो Dushala is a cousin, Dushala और अर्जुन जो है वो कजिन है। तो कजिन का जो बेटा है, या तो भाई का बेटा या कजिन का बेटा, वो भी हम देखा जाए तो वो भी नेफ्यू हुआ। तो वो जो है अभिमन्यु था। How is Abhimanyu related to Dushala? Abhimanyu का दुशला से क्या संबंध है, अभिमन्यु क्या लगता है दुशला का? तो he is nothing but Dushala's nephew. तो ये बहुत लंबा चौड़ा हो गया। तो इस तरह से Blood relations भी कुछ कुछ ऐसा ही है। Blood relation में बहुत दूर की बात कही जाती है और दो लोगों के बीच में आपको रिलेशनशिप बताना होगा। अब मैं बता सकता हूँ, दावे के साथ कह सकता हूँ कि 90% लोग नहीं बता पाए होंगे कि एग्जैक्टली रिलेशन क्या है, बट जिसने देखी, बट जो अगर हम, अगर आपने Blood relations पढ़ा तो आप बहुत क्लियरली बता सकते हैं। जो अगर आप अप्रोच सही रखें तो बहुत क्लियरली बता सकते हैं कि दो लोगों के बीच में क्या रिलेशन है। अब Blood relation में कुछ पिथी है, कुछ रूल ऑफ थंब है जो हमें हमेशा मान कर चलना है, स्पेशली इस टॉपिक के रिगार्डिंग कुछ चीज़ें जो हमें मान कर चलनी है, ठीक है। तो they are, these are postulates, there are some postulates regarding blood relations. ये Blood relations हैं। अगर हम जब भी Blood relation की बात करेंगे तो इन बातों को हमेशा ध्यान में रखना है। तो पहला पोस्टुलेट है polygam polygamy slash polyandry is not allowed. Polygamy या पॉलीएंड्री अलाउड नहीं है। इसका मतलब यह है, पॉलीगेमी का मतलब है if a man is married to multiple women, अगर यदि एक पुरुष, एक आदमी, उसकी एक से ज़्यादा बीवियां हैं तो दैट इज कॉल्ड पॉलीगेमी, ठीक है। उसी का उल्टा है, मतलब उसी का मिला जुला वो है पॉलीएंड्री, मतलब if a woman is married to several men, मतलब अगर एक स्त्री की, एक महिला की अगर और भी एक से ज़्यादा पुरुषों से शादी हुई है तो वो है पॉलीएंड्री, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर अलाउड नहीं है। कहने का मतलब ये है कि अगर ये दिया जाए कि A is the wife of B, ठीक है, अगर ये कह दिया जाए कि A is the wife of B, तो हमें ये मानकर चलना है कि ए जो है बी की ही वाइफ है, ए बी के साथ किसी और की वाइफ नहीं हो सकती। तो ए और बी को हम पेयर बना लेंगे। उसी तरह से ये भी हम मान के चल सकते हैं कि ए और बी, मतलब मानना ही है, ए और B, A is the wife of B, B की वाइफ है ए, तो ए की वाइफ, सॉरी बी की वाइफ ए ही होगी और उसके अलावा बी की और कोई वाइफ नहीं होगी। तो बस एक हस्बैंड एक वाइफ जो है स्ट्रिक्टली जो है रिलेशनशिप्स आर मोनोगमस, ऐसा भी कह सकते हैं, रिलेशनशिप्स आर मोनोगमस। तो यह है, ये हमें मानकर चलना है। तो ऐसा नहीं है कि हम और बाकी खोजते रहे कि ए की, मतलब ए जो है बी की वाइफ है तो बी की और कितनी वाइफ होंगी, ऐसा हमें नहीं सोचना है। अगर हमें एक बार क्वेश्चन में दे दिया गया है, अगर हमें इन्फॉर्मेशन जो है, क्लू है, वो हमें दे दिया गया कि ए अगर बी की वाइफ है तो हमें ये मानकर चलना है कि उसकी और कोई वाइफ नहीं होगी। तो पहला पॉस्टुलेट ये है। दूसरा पॉस्टुलेट है हेटेरोनॉर्मेटिविटी, मैरिजेज आर हेटेरोनॉर्मेटिव। इसका मतलब ये है कि अगर ये मान के चले, क्योंकि हमें जेंडर भी पता करना होता है, अगर हम मान कर चले कि ए जो है वो बी की वाइफ है, ए बी की वाइफ है, तो और अगर हमें बी का जेंडर नहीं दिया हुआ है, ए जो है वो फीमेल है, मतलब वाइफ है तो फीमेल ही होगी ऑब्वियसली, और बी का जेंडर नहीं दिया है, हमें ये बताया गया है कि A is the wife of B, तो हमें ये मानकर चलना पड़ेगा, मतलब ये बनी बात है कि बी जो है वो एक मेल होगा, ठीक है, बी फीमेल नहीं हो सकती, यही है हेटेरोनॉर्मेटिविटी, ओके। सिर्फ मेल और फीमेल की शादी होगी यहाँ पे आपस में, ठीक है, बाकी कुछ नहीं होगा। थर्ड पोस्टुलेट है relationships among siblings is transitive. इसका मतलब ये है कि ए अगर बी का भाई या बहन है, ए अगर बी का भाई या बहन है और बी का भाई या बहन सी है, तो ए और बी के बीच में भी वही रिलेशन होगा। मतलब सपोज मान लीजिए कि ए बहन है बी की, ए जो है बी की बहन है और बी जो है वो सी की बहन है, तो ए ए की बहन है बी और बी की बहन है सी, तो ए और सी भी आपस में बहनें होंगी। ये ट्रांजिटिविटी है रिलेशनशिप्स में। तो सिबलिंग्स के जो रिलेशनशिप्स है वो हमेशा ट्रांजिटिव होंगे, ठीक है। तो this is common sense but still.
अब थर्ड पॉस्टुलेट है siblings and spouses, siblings and spouses या फिर स्पाउसेस, स्पाउस के सिबलिंग्स जो हैं वो they belong to the same generation. हमें यहाँ जनरेशंस की भी बात करनी होगी, हम आगे नोटेशंस के बारे में भी बात करेंगे कि हम नोट कैसे करते हैं चीज़ों को। तो सिबलिंग और स्पाउस मतलब जो हमारे भाई बहन या हमारी पत्नी या जो अगर लड़की है तो पति, है ना, तो वो जो है जो स्पाउस है वो एक जनरेशन को बिलोंग करते हैं, वो एक ही पीढ़ी के हैं, या स्पाउस के सिबलिंग्स हैं मतलब पति या पत्नी के भाई बहन, वो भी एक जनरेशन को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो उन्हें हम पैरेलल लेकर चलेंगे, ये नोटेशन में हमें और अच्छे समझ में आएगा। फिफ्थ पोस्टुलेट है always be assured of the gender of the subject before answering questions. इसका मतलब ये है कि मान लीजिए अगर हमें बता दिया गया कि सी, मान लीजिए हमें ये बता दिया गया कि सी जो है सी के पिता हैं B, C is the, B is the father of C, C के पिता हैं बी और बी के भाई हैं ए, मतलब A is the brother of B. तो हम अगर ये पूछें, अगर कोई क्वेश्चन में ये पूछेगा कि how is C related to B, कि सी बी के साथ कैसे रिलेटेड है, तो हमें, हम इस तरह से नहीं बता सकते कि सी उसका भतीजा होगा, क्योंकि हमें ये तो बताया नहीं कि सी का जेंडर क्या है, राइट। तो वो या तो नेफ्यू हो सकता है या तो नीस हो सकता है, भतीजा या भतीजी कुछ भी हो सकता है। तो उस केस में हमें ये बताना पड़ेगा कि हम उसे डिटरमिन नहीं कर सकते, हम नहीं बता पाएंगे, ठीक है। तो ये मानकर नहीं चलना है कि वो मेल होगा। So these were some postulates and now we'll move to the notations. Blood relation में जैसा कि हम बात कर चुके हैं कि एक पैसेज होता है और पैसेज में हमें आ, कुछ सब्जेक्ट के बारे में, कुछ लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन दी होती है कि ये इसके इस तरह से रिलेटेड है या इससे इस तरह से रिलेटेड है, मतलब डायरेक्ट सीधा या इनडायरेक्ट, थोड़ा मतलब इनडायरेक्ट इंफॉर्मेशन दी होती है हमें लोगों के बारे में। तो हमें उस उस क्वेश्चन, उस जो इंफॉर्मेशन दी हुई है हमें उसको प्रोसेस करना है और हमें उसके कुछ डिड्यूस करना है, हमें उससे कुछ निचोड़ना है, उससे कुछ पता लगाना है कि एक्चुअली क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो इसलिए हम, हमें नोटेशंस का नोटेशंस का नोटेशंस की मदद चाहिए होती है कि हम चीज़ों को नोट कर सकें। जैसे हमने सीटिंग अरेंजमेंट या पजल के क्वेश्चन में हम देखते हैं कि एक बहुत कॉम्प्लेक्स इन्फॉर्मेशन दी होती है, राइट। एक पैसेज के फॉर्म में बहुत कॉम्प्लेक्स इन्फॉर्मेशन, बहुत हॉच पॉच होता है, बहुत टेढ़ी मेढ़ी इन्फॉर्मेशन दी होती है, उसे हम सिंप्लीफाइड तरीके से नोट करते हैं आपस में, राइट। एक एक क्लू को हम पेन डाउन करते हैं अपने हिसाब से। तो Blood relation में क्या होता है कि Blood relation में कुछ एक कह सकते हैं, हालांकि ऐसा कहना सही नहीं होगा, ऐसा कह सकते हैं कि एक स्टैंडर्ड नोटेशन हम फॉलो करते हैं कि दो लोगों के बीच में रिलेशनशिप को हम कैसे बताएंगे। अब हमें अगर ये लिखना है कि A is the wife of B, तो A is the wife of B, हमको इतना लंबा लिखने की जरूरत ना पड़े, हम इसको नोट कर सकते हैं, राइट, कि ए और बी के बीच में क्या रिलेशन है। हम नोट करके हम एक सिंबल सिंबॉलिकली उस इंफॉर्मेशन को पेन डाउन कर सकें, लिख सकें, राइट। तो एक्चुअली उसको हम एक फैमिली जो होती है उसे हम एक ट्री डायग्राम के फॉर्म में हमें बताना होता है, हम एक विजुअली उसको इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। तो नोटेशन उसका ही हिस्सा है। तो बहुत सारे नोटेशंस को जब हम आपस में क्लब कर देते हैं वो होता है हमारा ट्री डायग्राम, जिसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो दो लोगों के बीच में क्या रिलेशनशिप है उसके लिए हमें कुछ नोटेशंस की ज़रूरत होती है। तो आइए देखते हैं वो नोटेशंस कौन कौन से होते हैं। फर्स्ट नोटेशंस है, पहला नोटेशन है सिबलिंग्स का, सॉरी नॉट सिबलिंग्स, जेंडर का, दूसरा है सिबलिंग्स का। तो दो लोगों का जेंडर हमें कैसे बताना है या किसी भी सब्जेक्ट का जेंडर हमें कैसे बताना है। तो मान लीजिए ए है, ए के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है पैकेज में, पैसेज में, A is the wife of B या A is the grand daughter of E, इस तरह से, या ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है। तो हमें ये पता चल जा रहा है कि जहाँ वाइफ और ग्रैंड डॉटर बता दिया, मतलब जहाँ पर पत्नी या पोती बता दिया, मतलब ए जो है वो फीमेल होगी। तो ए को हम, ए फीमेल है, मेल है या फीमेल है, उसे हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो सपोज ए मेल है या फीमेल है, उसे हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, या तो हम सुपरस्क्रिप्ट में, मतलब ए के ऊपर एक प्लस का साइन बना दें, हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, या फिर इसे स्क्वायर शेप में रख सकते हैं। I personally find this notation handy, this notation to be helpful relatively. मुझे व्यक्तिगत रूप से ये वाली नोटेशन ज़्यादा सही लगती है क्योंकि ये ज़्यादा मुझे ज़्यादा पसंद है और मैं ज़्यादा, मुझे लगता है कि ये जल्दी हो जाता है। ऑब्वियसली क्योंकि इतना बड़ा आपको स्क्वायर बनाने में ज़्यादा टाइम लग रहा है, ये जल्दी हो जाता है। तो इस तरह से हम जेंडर बताते हैं कि ए मेल है या फीमेल है, राइट। या हमने बताया कि ए मेल है, तो या तो एक प्लस का साइन हम लगा देते हैं सुपरस्क्रिप्ट में ए के ऊपर, या फिर उसके आसपास स्क्वायर बना देते हैं। यदि हमें बताना है कि बी फीमेल है, दो ही जेंडर्स हैं यहाँ पे, मेल और फीमेल, ओके।
बी फीमेल है तो हम बी के सुपरस्क्रिप्ट में यहाँ पर माइनस का साइन लगा देते हैं, और या फिर अगर हमें इस तरह से नोट करना है तो बी के आसपास एक सर्कल बना देते हैं, गोला बना देते हैं। तो मेल के लिए स्क्वायर, फीमेल के लिए सर्कल, या फिर मेल के लिए प्लस का साइन और बी के लिए सुपरस्क्रिप्ट में बी के लिए माइनस साइन, फीमेल के लिए माइनस साइन, मेल के लिए प्लस साइन और फीमेल के लिए माइनस साइन। तो इस तरह से हम जेंडर बताते हैं। अब हम आते हैं दो लोगों के बीच रिलेशनशिप्स को हम कैसे नोट करते हैं, राइट। तो पहली रिलेशनशिप है सिबलिंग्स की। सिबलिंग्स के बीच में कैसा रिलेशनशिप है? सपोज हम बोलें कि एक्स और वाई सिबलिंग्स हैं, या एक्स वाई, या तो ऐसे भी कह सकते हैं एक्स वाई सिबलिंग, जिसमें हमें पता नहीं चलेगा कि एक्स और वाई का जेंडर क्या है, एक्स भाई है बहन है, कौन किसका भाई है कौन किसका बहन है हमें नहीं पता। या फिर ऐसा कह दे कि X is the brother of Y या Y is the sister of X, अगर इस तरह से बोल दिया जाए तो हम कुछ इस तरह से बताते हैं, उस रिलेशनशिप को इस तरह से डिनोट करते हैं। दोनों को हम हमने सीखा था कि सिबलिंग जो है वो एक ही जनरेशन के हैं, ऑब्वियसली एक्स और वाई एक ही जनरेशन के हैं क्योंकि वो सिबलिंग्स हैं, भाई बहन हैं। तो हम अगर कहते हैं X is the brother of A and Y is the sister of X, अगर हमने ये कह दिया तो दोनों को हम हॉरिजॉन्टल बनाएंगे, बराबर का बनाएंगे, एक साथ ही बनाएंगे। हम ऐसा नहीं लिखेंगे कि एक्स को नीचे बना दिया है वाई को ऊपर बना दिया, हम ऐसा नहीं करते हैं। हम एक स्टैंडर्ड नोटेशन फॉलो करते हैं इसमें। तो एक्स और वाई इन दोनों के बीच में सिर्फ एक लाइन, इस तरह से एक लाइन अगर इन दोनों के बीच में है तो हम इस तरह से हमें ये पता चल जाता है कि एक्स और वाई एक जनरेशन के तो हैं ही, ये दोनों सिबलिंग्स हैं, भाई या बहन है। अब हमें बता दिया कि X is the brother of Y and Y is the sister of X, तो एक्स वाई दोनों के बीच में दोनों सिबलिंग हैं, तो एक इस तरह से एक लाइन बना देंगे एक्स वाई के बीच में, और एक्स भाई है मतलब एक्स मेल है, X is the brother of Y, तो एक्स के ऊपर प्लस का साइन और Y is the sister of X, तो एक्स के ऊपर माइनस का साइन, इस तरह से लिखेंगे। तो इस तरह से हम रिलेशनशिप बता सकते हैं एक्स और वाई के बीच में, ठीक है। रिलेशनशिप उस पोस्टुलेट्स में हमने रिलेशनशिप्स के बीच में जो ट्रांजिटिविटी होती है, सिबलिंग्स के रिलेशनशिप में जो ट्रांजिटिविटी होती है उसके बारे में हम बात कर रहे थे। तो सपोज ये कह दिया जाए कि एक्स जो है वो मेल है, सॉरी एक्स जो है वो ब्रदर है वाई का और वाई का भाई है ए, सपोज वाई का भाई है ए, तो ये भी भाई है, ब्रदर है बता दिया, तो ए मेल होगा, पॉजिटिव होगा। तो इसका मतलब ये है कि एक्स और वाई इन दोनों, ये दोनों भी आपस में सिबलिंग होंगे और एक्स और वाई आपस में भाई होंगे। तो या तो हम इस तरह से बना दें या तो हम इस तरह से भी बना सकते हैं, एक्स इधर, ए इधर और वाई इधर। तो रिलेशनशिप सिबलिंग्स के बीच में जो ट्रांजिटिविटी होती है रिलेशनशिप्स की, उसे हम इस तरह से कहते हैं, बनाते हैं।
यहाँ हम एक ही जनरेशन के रिलेशनशिप की शिप्स की बात कर रहे थे, तो पहला सिबलिंग्स होती है, पहले रिलेशनशिप तो सिबलिंग्स की होती है। अब एक और बताते हैं कि जो कपल्स होते हैं, मैरिड कपल्स होते हैं, मैरिड लोग होते हैं, उनके बीच में हम रिलेशनशिप को कैसे बताते हैं। तो सिबलिंग्स के लिए तो सिर्फ एक लाइन थी, अगर हमें ये बताना है कि A is the husband of B, तो हम उन दोनों के बीच में दो पैरेलल लाइंस बनाएंगे कुछ इस तरह से, A is the husband of B. तो ए अगर हस्बैंड है यानी कि मेल है तो उसके ऊपर ऐसे ही पॉजिटिव साइन, प्लस का साइन, और हमने देखा था कि मैरिजेज आर हेटेरोनॉर्मेटिव, राइट। तो बी का ये हमें पता ही चल गया, ये हमें मानकर चलना है कि बी जो है वो फीमेल होगी, A is the husband of B इस तरह से अगर लिखा गया है तो A is male and B is female. तो इस तरह से हम इस रिलेशनशिप को इस तरह से नोट करेंगे, राइट। सपोज बी का कोई सिबलिंग है, सपोज बी की सिबलिंग है अल्फा और ए का सिबलिंग है सपोज गामा, ये है, ठीक है। तो उस तरह से हम सिबलिंग्स को इस तरह से बना सकते हैं। ए मतलब उसी बराबरी में, ये एक ही जनरेशन के लोग हैं, ये चारों लोग एक ही जनरेशन के हैं। तो स्पाउस, सिबलिंग या स्पाउस के सिबलिंग्स, ये लोग होते हैं, ये एक ही जनरेशन के होते हैं। पति या पत्नी, भाई बहन या पति पत्नी के भाई बहन जो होते हैं वो एक ही जनरेशन के होते हैं। तो एक ही लाइन में एक ही मतलब हॉरिजॉन्टली जो रिलेशनशिप है उसको इस तरह से हम रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। तो ये चारों लोग एक ही जनरेशन के हैं। अब हम जनरेशन्स की बात करेंगे कि अलग अलग जनरेशन के लोगों को किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। सपोज ये बोला जाए that A is the father, A is the father of P and P is the wife of X and X and X and and C is the son of X, okay. अगर हमें इस तरह से बता दिया जाता है तो कुछ इस तरह से हम जनरेशन्स को बनाते हैं। जैसे ए है, ए और पी के बीच में ए बी पी के फादर है, राइट। तो अगर हमें जनरेशन गैप दिखाना होगा, सिर्फ एक जनरेशन का गैप है, तो अगर हम सिर्फ इसकी बात करें, ए जो है पी के फादर हैं, अभी इतना भूल जाते हैं हम, ए जो है पी के फादर हैं, तो हम उस जनरेशन, अगर हम एक जनरेशन नीचे जा रहे हैं, एक जनरेशन आगे जा रहे हैं, तो उसे हम एक वर्टिकल लाइन और एक एरो से रिप्रेजेंट करते हैं। एक ऐसे वर्टिकल लाइन खींच देंगे और एक एरो से बात करेंगे। मतलब ये इसके ऊपर वाला जो है, यहाँ पर ये एक जनरेशन ऊपर है और इसके एरो के नीचे जो है ये एक जनरेशन नीचे है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं एक पीढ़ी, मतलब एक पीढ़ी का जो गैप होता है वो इस तरह से हम बता बनाते हैं। सपोज अगर हमें यहाँ बोल रहा है कि A is the father of P, A P के पिता हैं, तो यहाँ हम देख पा रहे हैं हमने इस तरह से बनाया है, ए एक वर्टिकल लाइन एरो, एक एरो डाउनवर्ड एरो हमने ये बनाया और उसके नीचे पी। तो ए ऊपर वाली जनरेशन है और पी आगे वाली जनरेशन है, नीचे वाली जनरेशन है। यहाँ पर फिर लिखा गया है कि पी जो है एक्स की वाइफ है, तो यहाँ पर हमने ये, चूंकि पी और एक्स एक ही जनरेशन के हैं, स्पाउस, सिबलिंग और स्पाउस के सिबलिंग, ये सब लोग एक ही जनरेशन के लोग होते हैं, तो उसको हमने बराबरी पे बनाया, राइट। तो इन दोनों के बीच में दो लाइंस, क्योंकि ये लोग मैरिड हैं, सिबलिंग्स नहीं है, मैरिड हैं, तो हमने दो लाइन बना दी है, दो हॉरिजॉन्टल लाइन बना दी है और एक्स। यहाँ में लिखा गया पी की वाइफ है एक्स, तो ऑब्वियसली पी फीमेल होगी और एक्स मेल होगा, और एक्स का सन है सी, तो हमने सी का भी जेंडर यहाँ पर पता चल चुका है। अगर हमें ये कहता सपोज कि X is the father of C, तो हम एक एरो बनाते, क्योंकि ऑब्वियसली जो यहाँ पर हो रहा है, जो चीज़ यहाँ पर हो रही है वही चीज़ यहाँ पर हो रही है। ए पी के फादर हैं तो एक जनरेशन का गैप, और यहाँ पर एक्स जो है वो सी के फादर हैं तो यहाँ पर एक जनरेशन का गैप। तो यहाँ पर भी एक जनरेशन हम और नीचे आ गए, तो ए और सी के बीच में देखेंगे तो दो जनरेशन का गैप है। तो हम ये देख सकते हैं कि ए जो है वो सी के ग्रैंडफादर हैं। यहाँ देखें तो हिंदी में हम कहेंगे ना, उसको उसके ए जो है सी के नाना है, बट नाना और दादा Blood relation की हम बात करेंगे या इन जनरल हम कहें तो हम मैटरनल ग्रैंड मदर, ग्रैंडफादर या पेटर्नल ग्रैंडफादर इस तरह से नहीं कहते हैं जनरली। अगर स्पेसिफाइड है वो कॉन्टेक्स्ट के ऊपर, संदर्भ के ऊपर डिपेंड करता है क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। हम जनरली ऐसे ही कहते हैं कि वो ग्रैंडफादर हैं, ए जो है ग्रैंडफादर हैं सी के। तो यहाँ पर लिखा गया है। अब हमारा फिफ्थ पॉस्टुलेट था कि जेंडर का आइडिया हमें होना चाहिए, जो सब्जेक्ट है उसके जेंडर का आइडिया हमें होना चाहिए बिफोर आंसरिंग क्वेश्चंस, राइट। तो यहाँ पर लिखा गया है कि X is the father of C, C के पिता है एक्स, लेकिन सी मेल है फीमेल है हमको यहाँ पर नहीं पता। तो अगर हमें ये पूछा जाता कि how is C related to P, okay, C जो है पी के साथ कैसे रिलेटेड है, यहाँ दिख रहा है एक्स जो है सी के फादर है और पी जो है सी की मदर है, ऑब्वियसली इनका बच्चा है ये, और पी के पिता है ए। तो सी कैसे रिलेटेड है तो उस केस में हम बता नहीं पाएंगे, वो डिटरमिन नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमें सी का जेंडर यहाँ पर नहीं पता है। अगर ये कह देता यहाँ पर X is the father of C, ये नहीं बोलता, अगर हमें इस तरह से बोलता that C is the son of X, तो फिर हमें जेंडर भी पता चल जाता, तो हम बता देते how is P related to C, C is P's son, जो है सी जो है पी का बेटा है, and how is C related to A, C is the grandson of A. तो हम इस तरह से बता देंगे। तो आई होप जनरेशन गैप हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं आपको आइडिया लग चुका है।
अब हमने वीडियो की शुरुआत में हमने जिसकी बात की थी, जैसे एग्जाम्पल की बात की थी दैट राहुल, राहुल एक, राहुल इज द सब्जेक्ट, राहुल एक आदमी है। राहुल बोलता है that pointing to a photo, pointing to a photograph, Rahul says, एक फोटो की तरफ देखकर राहुल ये बोलता है that the man in the picture, जो आदमी है फोटो में, राहुल ये कह रहा है the man in the picture is my father's grandson's father, मतलब वो मेरे पिता के पोते का पिता है। I have brothers and sisters none, मेरा ना कोई भाई है ना कोई बहन है। तो एक्चुअली फ़ोटो किसकी है, वो किसकी फ़ोटो के बारे में बात कर रहा है? तो हमने तो देखा था वो राहुल खुद की फ़ोटो के बारे में बात कर रहा था, बट यहाँ हम करके देख लेते हैं। सपोज ये राहुल है, राहुल एक फ़ोटो के बारे में बात कर रहा है, ये पिक्चर है, उसमें एक आदमी है, उसकी फ़ोटो है, और राहुल बता रहा है कि ये जो आदमी है ये मेरे पिता की, मतलब ये राहुल के फादर हो जाएंगे, है ना, ये मेरे पिता का ग्रैंडसन। तो हम यहाँ एक जनरेशन का गैप और रखेंगे, तो यहाँ ये ग्रैंडसन हो जाएगा, और उसके फादर के बारे में बात कर रहा है, राइट। तो हम एक जनरेशन और ऊपर चले जाएंगे। यहाँ वो बोल रहा है कि मेरे कोई सिबलिंग्स नहीं है, I have brothers and sisters none, मेरा ना कोई भाई है ना कोई बहन है, तो कोई सिबलिंग तो है नहीं। तो ऑब्वियसली ग्रैंडसन जो है वो राहुल का ही बेटा है, तो और कोई रास्ता ही नहीं है, राहुल जो राहुल के फादर का ग्रैंडसन है वो जो है राहुल का ही बेटा है। तो इस पिक्चर में, और he is my father's grandson's father, तो ग्रैंडसन का फादर यानी ग्रैंडसन और कोई नहीं, राहुल का ही बेटा है, तो ग्रैंडसन फादर की ये पिक्चर है, ग्रैंडसन्स फादर की ये पिक्चर है, तो ये और किसी की नहीं, राहुल अपनी ही पिक्चर के बारे में बात कर रहा है। तो इसी तरह से हमने देखा कि इंफॉर्मेशन हमेशा कॉम्प्लेक्स होगी और हमें नोटेशंस की हेल्प से कॉम्प्लेक्स इंफॉर्मेशन को डायग्रामेटिकली, डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट करके हमें उस कॉम्प्लेक्स जो इंफॉर्मेशन है जो पैसेज में दी हुई है उसको एनालाइज करना है और अकॉर्डिंगली हमें रिलेशनशिप्स उस हिसाब से बता सकते हैं लोगों को, दो लोगों के बीच में क्या रिलेशनशिप है हम बता सकते हैं। So this was an illustrative video guys. आगे वाले वीडियोस में ब्लड रिलेशंस के बारे में हम क्वेश्चंस के थ्रू देखेंगे कि हम क्वेश्चंस को किस तरह से करते हैं। हर लेवल के क्वेश्चंस को हम देखेंगे, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी देखेंगे, उसके आगे के क्वेश्चंस भी देखेंगे, थोड़े से मुश्किल के से जो सवाल होते हैं उससे थोड़े मुश्किल वो भी हम करेंगे, और हम देखेंगे कि क्वेश्चंस को हम किस तरह से इन नोटेशंस के थ्रू हम बहुत कॉम्प्लेक्स इन्फॉर्मेशन को नोट डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करके बहुत आसानी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाते हैं। So I hope you are excited for the video. I hope you excited for the topic that we are starting. And uh, today we wind up with this introductory lecture. And uh, अगर आपको किसी भी चीज़ में कोई भी सजेशन है, अगर वीडियो के रिगार्डिंग जो ये सीरीज़ चल रही है उसके रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरी है या कोई भी आपको uh, परेशानी है, मुश्किल है, हमें कमेंट सेक्शन में प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। हम ज़रूर उन सजेशंस को इंटरनलाइज करेंगे, देखेंगे और हम इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। सो ये we wind up with the video. Please like, comment and subscribe to Success Pride. Thank you.